तो हेलो दोस्तों, अगर आप 2024 में एक बजट Air conditioner परचेस करना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो में हम देखने वाले हैं 1.5 ton 3 star inverter air conditioner जो कि है अंडर 30,000। Marq brand का ये Air conditioner है जो कि आपको फ्लिपकार्ट पे इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। और इसके स्पेसिफिकेशन और इसके फीचर्स के बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में देखने वाले हैं। और अगर आप ये Air conditioner परचेस करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके इसका आप फीचर्स और परचेस करना चाहते हैं तो परचेस भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में देखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल इसके स्पेसिफिकेशन। तो दोस्तों इसके स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो ये 1.5 ton 3 star inverter air conditioner है जो कि 2024 का लेटेस्ट आपको स्टार रेटिंग देखने को मिलेगा। इसका जो आई ए सी आर रेशियो है वो है 3.98 जो कि काफ़ी बढ़िया है। 952 यूनिट्स ये कंजप्ट करेगा आपका पर ईयर में। 4900 वाट का इसका कूलिंग कैपेसिटी है जो कि इसे एक 1.5 टन का एसी बनाता है। टू वे स्विंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे फोर वे देखने को नहीं मिलेगा। और इसमें आर थर्टी टू जो है इको फ्रेंडली रेफ्रिजरेंट वो यहाँ पे यूज़ किया गया है। आपको इसके अंदर इन्वर्टर ट्विन रोटरी कंप्रेसर देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी एफिशिएंट है और नॉइस लेवल भी इसका काफ़ी कम रहेगा। तो दोस्तों इस Air conditioner के फीचर्स की बात की जाए तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको कन्वर्टिबल का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी आप इस Air conditioner को 65% आप अकेले हैं तो 75% आपके रूम में लोग ज़्यादा है या और ज़्यादा है तो 90% या 110% पे भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कन्वर्ट करके आप अपने यूसेज के हिसाब से इसे टर्नेज चेंज करके भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो कन्वर्टिबल भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आपको पावरफुल मोड का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, यानी इंस्टेंट कूलिंग मोड है ये, और इसके साथ इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है तो आपका जो पावर एफिशिएंसी है और जो कूलिंग एफिशिएंसी है वो काफ़ी बढ़ जाता है। बाद अगर बात की जाए इसके ड्यूरेबिलिटी की, तो ड्यूरेबिलिटी के लिए यहाँ पे आपको ब्लू ब्लू फिन कोटिंग देखने को मिलेगा, जो इनर और आउटडोर जो इसका फिन्स रहते हैं, कूलिंग कॉइल्स रहते हैं, उसके ऊपर आपको एक ब्लू फिन कोटिंग देखने को मिलेगा। नो लॉन्ग टाइम पे इसमें मॉइस्चर या डस्ट लग के जहाँ पे लीकेज होने का चांसेस है वो काफ़ी कम हो जाएगा। इसके साथ साथ इसके जो रिमोट कंट्रोल की बात की जाए तो यहाँ पे 170 डिग्री का वाइड एंगल रिमोट आपको देखने को मिलेगा। जो भी या आप रूम में इसे यूज़ कर रहे हैं तो किसी भी एंगल से यूज़ कर सकते हैं आप, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। साथ ही साथ ये वाला Air conditioner आपको स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने को मिलेगा, यानी नॉर्मल जो पावर फ्लक्चुएशन होते हैं वो इसे हैंडल कर लेगा। लेकिन मेरी सलाह ये है, अगर आप ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ पे पावर फ्लक्चुएशन ज़्यादा है, आपके एरिया में पावर फ्लक्चुएशन ज़्यादा हो रहा है, तो आप स्टेबलाइज़र ज़रूर से लगवाएं। इसके भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। इसके साथ साथ आपको 55 डिग्री एम्बिशियस कूलिंग देखने को मिलेगा, यानी एम्बिएंट टेम्परेचर आपका बाहर का रूम का टेम्परेचर अगर 55 डिग्री भी चला जाता है तब भी ये Air conditioner परफेक्टली वर्क करेगा बिना किसी रुकावट के।
और दोस्तों इसकी वारंटी की बात की जाए तो इसमें वन ईयर का आपको कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलेगा और टेन ईयर का जो है कंप्रेसर वारंटी मिलेगा। यहाँ पे पीसीबी का वारंटी आपको देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन आप इसके साथ एक्स्ट्रा वारंटी परचेस कर सकते हैं या फिर एक स्टेबलाइज़र लगा के अपने एयर कंडीशनर को, अगर पीसीबी का आपको पावर फ्लक्चुएशन ज़्यादा है आपके यहाँ पे और पीसीबी का आपको टेंशन है तो एक स्टेबलाइज़र लगा के आप उसे सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था Marq ब्रांड का 1.5 ton 3 star inverter air conditioner. Hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेशन अगर वो आपको पसंद आई तो हमारी चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल पे हमने और भी ब्रांड्स के वीडियो बनाए हुए हैं वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।